दोस्तों, कल मैंने आपको कराया था Python के अंदर एरे क्या होता है और उसके अंदर मैंने आपको कहा था कि Python में आप एरे को डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते, इसके लिए आपको third party मॉड्यूल और packages को यूज करना पड़ेगा, जिसके लिए मैंने आपको नमपाई का एग्जाम्पल दिया था। उसी को फॉलो अप करते हुए उस लेक्चर को एक स्टेप आगे लेकर के जाते हैं और ये चेक करते हैं कि कैसे हम Python के अंदर third party packages को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। ठीक है, इस वीडियो के अंदर मैं आपको pip के बारे में बताऊंगा, आप इसको PIP भी पढ़ सकते हो और ये चेक कराऊंगा, उसके बेसिक कमांड्स आपको बताऊंगा और ये चेक करेंगे कि क्या उसका यूज है और इन फ्यूचर इसको यूज करके हम लोग एरे के ऊपर काम करने वाले हैं। अगर आपने पिछली वीडियो को चेक नहीं किया है, मेक श्योर पिछली वीडियो को आप जरूर चेक करें और आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जा करके भी Python प्लेलिस्ट के अंदर से उसको एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे आपको 100 से भी ज़्यादा वीडियोस मिल जाएंगे। इवन मैंने व्हाट्सएप की तरह चैटिंग एप्लीकेशन और गूगल की तरह सर्च इंजन website भी बना करके दिखाया हुआ है और PHP JavaScript की सीरीज भी है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यहाँ पे सबसे पहले तो समझते हैं हम लोग pip के बारे में कि pip क्या होता है। अब देखो, बार बार मैं pip बोलूंगा तो ये रिकॉर्डिंग में थोड़ा अजीब सा रिकॉर्ड होगा और ये आवाज़ जो है ना वो अजीब सा आएगा और फट जाएगा। ये पी और फ जो होते हैं वो रिकॉर्डिंग में फट जाते हैं, ठीक है, वॉइस अजीब से हो जाते हैं। मैं इसको PIP पढ़ने वाला हूँ, PIP in Python. अब यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं। PIP is the package manager for Python. ये Python के लिए पैकेज मैनेजर है। Using PIP we can install Python packages. अगर हम PIP का यूज करते हैं तो हम Python के अंदर packages को इंस्टॉल कर सकते हैं। सिंपल सी चीज है, ठीक है। PIP is the package manager for Python. Using PIP we can install Python packages. बड़ा ही सिंपल था, मैंने आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में समझा दिया है। अब how to install PIP। PIP को हम कैसे इंस्टॉल करें अपने Python के लिए। ध्यान दे, हम यहाँ पे Python programming पढ़ रहे हैं तो मैं उसके अकॉर्डिंग PIP की बात कर रहा हूं। यहां पे मैं किसी और के अकॉर्डिंग नहीं बात कर रहा, लिनक्स के अकॉर्डिंग नहीं बात कर रहा। नॉर्मली भी PIP की जरूरत पड़ जाती है तो उसके लिए आप उसको गूगल पे जा करके डाउनलोड PIP लिख करके भी आप बहुत ईजी वे में डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। सो, वो नॉर्मल सी चीज़ है, बट हम क्योंकि Python पे काम कर रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग हम चलेंगे। अब देखो, Python जब आप इंस्टॉल करते हो ना, अगर आपने मेरी प्लेलिस्ट सेक्शन को देखा हो और अगर आपने मेरे पूरे सीरीज को फॉलो अप किया हो तो स्टार्टिंग के एक दो वीडियोस के अंदर ही मैंने बताया था कि Python आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो डाउनलोड करके, ठीक है। तो उसके अंदर मैंने आपको Python को इंस्टॉल करना बताया था। जब आप Python को इंस्टॉल करते हो तो उसी के साथ साथ बाय डिफॉल्ट जो आपका PIP होता है ना, उसका एक सॉफ्टवेयर, उसका एक वर्जन आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाता है अपने आप ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो आपको इसको अलग से रखने की जरूरत नहीं है, अलग से डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। इवन अगर आपके पास सिंपल सी इसकी रिक्वायरमेंट हो तो आप गूगल पर जाए, डाउनलोड PIP लिख करके आप डाउनलोड कर सकते हो। बट क्योंकि हमने Python इंस्टॉल किया हुआ है, सो ये हमारे कंप्यूटर में अपने आप इंस्टॉल हो चुका है। अब कैसे चेक करें कि ये इंस्टॉल है या नहीं है, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना। आप कीबोर्ड से स्टार्ट बटन दबाएं या फिर आप यहां पे क्लिक करें और आप यहां पे टाइप करेंगे CMD, जो कि हमारा कमांड प्रॉम्प्ट है, ठीक है। आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर दोगे, ये आपका ओपन हो जाएगा और यहां पे आपको टाइप करना है PIP minus minus VERSION। इसका वर्जन नंबर अगर ये हमें शो कर देगा कि कौन सा वर्जन नंबर है, तो आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में PIP इंस्टॉल्ड है। अगर कुछ एरर दिखाएगा बैश प्रोग्राम का, इंटरनल एक्सटर्नल कमांड का, या कमांड नॉट फाउंड है, या कुछ एरर आपको जनरेट करके दे रहा है, तो आपके में P Y, PIP install नहीं है, pip इंस्टॉल नहीं है। तो उस केस में आपको कुछ नहीं करना अलग से, सिंपली आप एक काम करें, Python का लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड कर ले और उसको इंस्टॉल मार ले, ये उसी के साथ आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा PIP minus minus version और इसके बाद मैं सिंपली यहाँ पे एंटर प्रेस कर रहा हूँ और कुछ सेकंड्स आपको वेट करना है और आपके सामने इसका वर्जन आ जाएगा। सो आप चेक कर सकते हो यहाँ पे मेरे सामने ये कुछ चीजें शो कर रहा है। तो यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो PIP का वर्जन नंबर आ चुका है। मेरे केस में है PIP pip 20.3.3, आपके केस में ये 19.2 पॉइंट समथिंग होगा अगर आपने मेरी वीडियोस को फॉलो अप करते हुए Python इंस्टॉल कर रखा है तो। लेटेस्ट में ये मैंने इसको जस्ट थोड़ी देर पहले ही अपडेट किया है और आपको भी मैं सिखाऊंगा कैसे आप इसको अपडेट करेंगे। तो अगर ये कमांड आपका चल पड़ता है और एक आपको वर्जन नंबर देखने को मिलता है, इसका मतलब यही है कि आपके लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में Python के अंदर PIP इंस्टॉल्ड है। अब यहां पे ये तो तरीका हुआ ऑलरेडी चेक करने का इंस्टॉल्ड है या नहीं है, और वर्जन मैंने आपको दिखाया। अपडेट अगर इसको करना हो, देखिए मेरे को Python पढ़ाते हुए साढ़े तीन चार महीने हो चुके हैं चैनल के ऊपर, सो वो बहुत पुराना है। लेटेस्ट में बहुत सारी चीज़ें आई होती हैं, बहुत सारे फीचर्स आए होते हैं जिसको हम यूज़ करना चाहेंगे, राइट। तो उस चीज़ के लिए हमें इसको अपडेट करना ज़रूरी है। तो अपडेट कैसे आप इसको कर सकते हो? अपडेट करने के लिए आप यहाँ पे टाइप करोगे Python space minus m space pip space install space minus minus upgrade space pip, ठीक है। तो ओवरऑल क्या बनता है, Python minus m pip install minus minus upgrade pip। आप इसको एंटर प्रेस करोगे, यहाँ पे कुछ लाइनें चल करके आएंगी, कुछ परसेंटेज आएंगी, डेढ़ से दो एमबी का हो सकता है वो, टू एमबी तक जा सकता है वो।
और अगर आपने बहुत पुराना Python यूज़ किया हुआ है तो काफ़ी टाइम भी लग सकता है, बट मेरे केस में वो 30 सेकेंड्स के अंदर इंस्टॉल हो गया था। तो मैं इसको यहाँ पे एंटर हिट कर रहा हूँ और ये ऑलरेडी मेरे में इंस्टॉल्ड है, अपडेटेड है, तो यहाँ पे ऑलरेडी बोलेगा see this requirement already satisfied, कि सबसे लेटेस्ट वर्जन ऑलरेडी मेरे में है। आपके केस में क्या होगा, यहाँ पे कुछ परसेंटेज चलेंगे और लास्ट में लिख करके आएगा सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड या अपडेटेड, और आपके बाद वहां पे आपको देखने को मिलेगा लेटेस्ट जो भी इसका वर्जन होगा ना आपके कंप्यूटर में, जो उसने इंस्टॉल किया होगा वो आपको देखने को मिलेगा। मैंने वीडियो रिकॉर्ड करने से पहले ही इसको अपडेट करके एक बार चेक किया था, सो ऑलरेडी मेरे केस में ये इंस्टॉल्ड है, लेटेस्ट वर्जन है, ठीक है। आप इसको एक बार अपडेट ज़रूर करें। तो मैंने यहाँ पे एंटर प्रेस कर दिया और मैं वहां से बाहर आ गया, ठीक है। अब ये तो हो गया कि इसको अपडेट आप कैसे करोगे। अब यहाँ पे क्या होता है ना, बहुत बार आपको जब आप इसको कमांड्स को यूज़ करते हैं, मैं आगे पढ़ाऊंगा आपको डिटेल में, तो आप कहीं पे फंस जाते हो और उस जगह पे आपको इसकी हेल्प की ज़रूरत पड़ती है। तो इसके मैनुअल को पढ़ने के लिए, इसके हेल्प को लेने के लिए आपको टाइप करना है PIP हेल्प, और ये लिखने के बाद जैसे ही आप एंटर प्रेस करोगे ना, आपके पास दुनिया भर के इसके ऑप्शंस खुल जाएंगे। जैसे PIP कमांड का नाम, और अगर आप ऑप्शन लिखोगे तो आप क्या-क्या परफॉर्म कर सकते हो आप वो चेक कर सकते हो। कुछ इंस्टॉल करना है तो आपको इंस्टॉल लिखना पड़ेगा कमांड, उसका डिस्क्रिप्शन, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन यहाँ पे आपको मिलेगा कि ये पैकेज इंस्टॉल करता है। कुछ डाउनलोड करना है तो आप डाउनलोड लिखोगे PIP डाउनलोड, यहाँ पे क्या बताता है ये पैकेज को डाउनलोड करता है। कुछ uninstall करना है तो PIP uninstall packages, और ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें हैं। इसमें से एक हमारे पास लिस्ट भी है, यहाँ पे हमारे पास एक हेल्प है। जनरल ऑप्शन आपके पास ये है, शॉर्टकट्स जो है माइनस एच भी आप लिख सकते हो, माइनस माइनस हेल्प भी लिख सकते हो, ठीक है। वर्जन के लिए आप जो हमने डबल माइनस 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 या हाइफन हाइफन जो हमने वर्जन लिखा उसकी जगह पे हम माइनस वी भी लिख सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन आप यहां से देख सकते हो। जैसे कि अगर मैं लिख दूं pip माइनस वी, और राइट, सो ये काम नहीं किया, I think it's capital V होगा। सो अगर मैं ये लिखता हूं तो आप चेक कर सकते हो ये आ गया। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको इतना याद रखने की जरूरत नहीं है, आप कभी भी उसका हेल्प लेकर के देख सकते हो। जैसे कि PIP, अब इस बार मैं सिर्फ माइनस एच लिखता हूँ तो भी मेरे पास ये ऑप्शन खुल करके आ जाएगा जो पिछले केस में मैंने माइनस माइनस हेल्प लिखा था। तो बड़ा सिंपल है इसको यूज़ करना। अब पैकेज को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं हम, कैसे uninstall कर सकते हैं ताकि इन फ्यूचर हम एरे को भी यूज़ कर सके। खैर एरे हमें पढ़ने में एक दो लेक्चर्स का टाइम है, उससे पहले मैं आपको चेक कराता हूँ क्या क्या इंस्टॉल्ड है। तो मैं यहाँ पे CLS लिख करके इसको क्लियर कर रहा हूँ स्क्रीन को, और यहाँ पे मैंने लिखा PIP LIST। मैंने कहा भाई मुझे लिस्ट बता ज़रा निकाल करके कि क्या क्या इंस्टॉल्ड है मेरे कंप्यूटर में, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं चेक करूँ तो ये कुछ चीज़ें देखने को मिलती है। हो सकता है आपके केस में आपको कुछ चीज़ें देखने को ना मिले, जैसे कि हो सकता है आपको ये देखने को ना मिले, या फिर हो सकता है आपको ये भी देखने को ना मिले इस लिस्ट में अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के अंदर।
या कुछ भी हो सकता है। मेरे केस में क्यों है ये दो चीज़ें एक्स्ट्रा? क्योंकि अगर आपको याद हो तो जब मैंने आपको स्टार्टिंग के वीडियोस में Python tutorial में इंस्टॉलेशन कराई थी वीएस कोड की, तो हमें यहाँ राइट हैंड साइड पे ना कुछ एक्सटेंशंस कहता है इंस्टॉल करने के लिए कि ये इंस्टॉल कर लो, Python VS code recommend करता है, Python रिकमेंड करता है। तो मैंने उसके अंदर इंस्टॉल कर दिया था उसे। I don't know वो मैंने रिकॉर्डिंग में दिखाया नहीं दिखाया, बट मैंने उसको इंस्टॉल कर दिया। तो ये दोनों उसी के थ्रू आए हुए हैं, ठीक है। खैर इसको आप अलग से इंस्टॉल कर सकते हो, जैसे मैं आपको अभी सिखाऊंगा उसी के थ्रू। सो यहाँ पे मैं आ गया और आपको मैंने पूरी लिस्ट चेक करा दी है कि ये packages मेरे पास Python के अंदर ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अगर मुझे PIP को यूज करके एक नया पैकेज इंस्टॉल करना हो, क्यों? क्योंकि PIP क्या है? पैकेज मैनेजर है Python के लिए। इसको यूज करके हम न्यू packages को इंस्टॉल कर सकते हैं, सिंपल सी चीज है। सो, उसके लिए आप क्या करोगे, इंस्टॉल करने के लिए आपको लिखना होता है PIP स्पेस, आपको कुछ इंस्टॉल करना है तो आप यहाँ पे लिखोगे इंस्टॉल और इसके बाद आपको देना होता है पैकेज का नाम। अब पता कैसे चलेगा कि आपके पैकेज का नेम सही है या गलत है? आपको ये गूगल ही करना पड़ेगा कि इस पर्टिकुलर मॉड्यूल के लिए क्या पैकेज है। और उसको वेरीफाई करने के लिए आप एक वेबसाइट पर जाओगे जिसका नाम है P Y P I dot O R G, ठीक है, P Y P I dot O R G. यहाँ पे जैसे ही आप जाओगे आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। जैसे कि मैंने सर्च किया कैमल केस, ये एक पैकेज है Python का। सो, मैंने इसके ऊपर एंटर हिट किया तो यहाँ पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे, आपको जो सही लगे आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप उसके ऊपर बस क्लिक कर देना। ये पैकेज आपके पास अवेलेबल है। ये कैसे इंस्टॉल होगा? PIP install camel case, आपको ये लिखना है। आप यहाँ से कॉपी करके पेस्ट भी कर सकते हो उसको, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप आते हो तो PIP install तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया C A M E L camel case और इसके बाद मैं हिट करता हूँ एंटर। एंटर प्रेस किया और आपको देखो यहाँ पे देखने को मिलेगा कलेक्टिंग कैमल केस। ऐसे ही जब आप फर्स्ट टाइम इसको अपग्रेड अपडेट करोगे ना तो ऐसे ही वो चल करके आ रहा होगा, ठीक है। और ये कुछ चीज़ें हैं और बहुत ही छोटा सा पैकेज है, देख सकते हो आप 1.3 KB का है। ये एक सेकंड का टाइम भी नहीं लेगा और सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। तो ये पैकेज जो है मैंने एक इंस्टॉल कर लिया, बहुत ईजी था। अब यूज़ कैसे करना है किसी पैकेज को, आपको लिखना होता है इंपोर्ट पैकेज का नाम। खैर वो मैं आपको वीएस कोड के अंदर करके दिखाऊंगा बहुत डिटेल में जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे। हमारे केस में यूज़ और क्या है हमारे पैकेज का नाम, कैमल केस है। सो, अब अगर किसी पैकेज को uninstall करना हो, uninstall करने से पहले जरा मैं आपको एक बार और लिस्ट चेक करा दूं, क्योंकि पिछले केस में हमारे पास देखो यहाँ पे कैमल केस आ गया और इसका वर्जन नंबर क्या है, 0.2 है। अगर मैं पहले वाले में चेक कर रहा हूँ तो यहाँ ऐसा कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। मतलब एक पैकेज मैंने PIP की हेल्प से बहुत ईजी वे में इंस्टॉल कर लिया है, ठीक है। अगर मुझे इसको uninstall करना हो तो कैसे करेंगे, सिंपली पहले तो मैं इसको क्लियर कर देता हूँ और यहाँ पे आपको टाइप करके दिखाता हूँ PIP माइनस एच, और अब आपको कुछ चीज़ें मैं चेक कराता हूँ।
यहाँ पे आप देखोगे uninstall के लिए इसने बोला हुआ है क्या करना होता है आपको, PIP uninstall package का नाम लिखना होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे CLS कर रहा हूँ और PIP माइनस लिस्ट में चेक कर लेता हूँ यहाँ पे फटाफट से PIP लिस्ट। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कैमल केस। अब मैं इसको uninstall करने लगा हूँ तो मैंने लिखा PIP uninstall, package का नाम क्या है, CAMEL camel case, और मैं एंटर प्रेस करता हूँ। सिंपल है, ये आपसे बोलेगा क्या आप इस पैकेज को हटाना चाहते हो, येस या नो। मैंने कहा वाई यानी कि येस। जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूंगा सक्सेसफुली uninstall हो चुका है। अगर मैं PIP लिस्ट चेक करूं तो अब मेरे पास कैमल केस यहां पे देखने को नहीं मिलेगा। तो कुछ इस तरीके से आप इंस्टॉल या uninstall कर सकते हो, ठीक है। बहुत ईजी है इसको करना। उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और कमेंट जरूर करें। आगे मैं आपको एरे के साथ काम करना सिखाऊंगा और चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन को एक बार जाकर के जरूर देखें। यहाँ पे C S S tutorial, JavaScript tutorial, web development, web designing, search engine बनाना गूगल की तरह, बहुत कुछ है जो मैंने सिखा रखा है। इवन गेम डेवलपमेंट भी सिखा रखा है। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.